Border security force, Indo Tibetan border patrol, central reserve police force और सशस्त्र सीमा बल की 500 कंपनियां, हाईटेक ड्रोन का इस्तेमाल, सीसीटीवी और हेक्साकॉप्टर से नजर रखना। जी नहीं, ये कोई जंग की तैयारी नहीं हो रही, बल्कि ये तो amarnath yatra की सुरक्षा के लिए है। लेकिन इस यात्रा को टारगेट क्यों किया जाता है और क्या इसी वजह से सरकार ने यहाँ काफी फोर्स को लगाया है? वहीं हाल ही में हमने देखा कि जम्मू कश्मीर में काफी आतंकवादी हमले हुए हैं, तो क्या इस बार आतंकवादियों का target amarnath yatra है? जानेंगे इस वीडियो में। ऐसा पहली बार नहीं है कि amarnath yatra को टारगेट किया गया हो, ये काफी लंबे समय से चलता आ रहा है। लेकिन ऐसा क्यों? क्योंकि पाकिस्तान और उसके समर्थित आतंकवादी ये नहीं चाहते कि कश्मीर में शांति हो, और अगर amarnath yatra आम तरीके से चलने लगी तो यहाँ काफी लोग आएंगे, जिससे कश्मीर भारत से और इंटीग्रेटेड हो जाएगा, लोगों को रोजगार मिलेगा, नॉर्मलिसी बढ़ेगी। तो चलिए एक बार इस पैटर्न को और अच्छे से समझते हैं और टाइमलाइन से देखते हैं कि amarnath yatra पे कितनी बार हमला हुआ। दरअसल 1990 के दशक में यहाँ उग्रवाद अपने चरम पे था और इस दहशत की आग ने कश्मीरी पंडितों को अपने ही घर से बाहर निकाल दिया और उनके साथ जो नरसंहार हुआ वो हम सब जानते हैं। और इसी नफरत को फिर से आगे बढ़ाया गया और amarnath yatra जो एक स्पिरिचुअल प्लेस है उसे भी नहीं छोड़ा गया। कई बार यहाँ हमले किए गए, जैसे 2000 में लश्कर ए तैयबा के आतंकवादियों ने यहाँ आए 32 लोगों को नरसंहार किया। 2001 में आतंकवादियों ने रात में कैंप में सोते हुए 13 लोगों को मारा। 2002 में श्रद्धालुओं को ले जाने वाली टैक्सी में ग्रेनेड फेंककर 11 लोगों की हत्या की गई। 2006 में एक बस को निशाना बनाया गया और उस पर सवार 5 लोगों को मौत की घाट उतार दिया गया। 2017 में 8 लोगों को मारा गया और इस हमले की जिम्मेदारी भी लश्कर ए तैयबा ने ली। सिर्फ यही नहीं बल्कि हाल ही में जम्मू कश्मीर में काफी आतंकी हमले हुए हैं। 28 अप्रैल को उधमपुर में आतंकवादियों के विलेज गार्ड से मुठभेड़ होती है, जिसमें विलेज गार्ड की मौत हो जाती है। 4 मई 2024 को पूंछ डिस्ट्रिक्ट पे हमला होता है, जिसमें एक एयरफोर्स का जवान वीरगति को प्राप्त हो जाता है। 9 जून को आतंकवादी रईसी में वैष्णो देवी के दर्शन करने आए श्रद्धालुओं पर अटैक करते हैं, जिसमें 9 लोगों की जान चली जाती है। 8 जुलाई को कठुआ में आर्मी के काफिले पर आतंकवादी घात लगाकर हमला करते हैं, जिसमें हमारे 5 जवान वीरगति को प्राप्त हुए। और 16 जुलाई को डोडा में हमला होता है, जिसमें 4 जवान शहीद हो जाते हैं। तो अगर हम मैप से इस सिनेरियो को समझे तो हमें पता चलेगा कि ये पैटर्न दिखाता है एक सोची समझी साजिश, ताकि लोगों में डर का माहौल बनाया जा सके कि रईसी और जम्मू जैसे सुरक्षित रीजन में भी हमले हो रहे हैं तो amarnath तीर्थ जो कि कश्मीर में है वहां कितना खतरा होगा।
लेकिन भारतीय सेना ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने देगी। ये आतंकवादी जम्मू रीजन में गोरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स चुनते हैं। दरअसल आतंकवादी यहाँ नो गो जोन बनाना चाहते हैं, क्योंकि पहले amarnath yatra पे सिर्फ साधु जाते थे, फिर धीरे धीरे ज्यादा से ज्यादा लोग जाने लगे। अब यहाँ पूरे विश्व भर से लोग आते हैं। जहाँ 2017 में यहाँ 3 लाख लोग आते थे, अब उसकी संख्या बढ़कर 6 लाख हो चुकी है, जितना पहले कभी नहीं हुआ, जो दिखाता है श्रद्धालुओं का बढ़ता रुझान amarnath yatra की तरफ। और इसी बात से घबराकर ये आतंकवादी यहाँ खौफ फैलाकर अपने अलगाववादी एजेंडा चलाना चाहते हैं। ये लोग चाहते हैं कि खौफ बना रहना चाहिए और अब ये चाहते हैं कि कोई हिंदू भी यहाँ ना आए। और इसी डर को बनाए रखने की वजह से पिछले कुछ सालों में आतंकियों ने हिंदू लेबर वर्कर्स तक को टारगेट करना शुरू कर दिया है। 2022 में बडगाम में हिंदू लेबर की हत्या हो या फिर स्कूल टीचर्स की कुलगाम में गोली मारकर हत्या करना, जो वहां छुट्टी मनाने गए थे या लेबर का काम करते थे, उन्हें टारगेट करके मारने से डर का माहौल खड़ा करना चाहते हैं। और इन सब बातों का एक ही रीजन है, दुनिया में जम्मू कश्मीर का नाम खराब करना। वहाँ काफी डेवलपमेंट हो रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रहा है, वादी में फिर से नॉर्मलिसी बढ़ रही है, तो उसे ये लोग चेंज करना चाहते हैं। विडंबना इस बात की है कि हिंदुओं को अपने ही देश में अपने ही तीर्थ स्थानों में जाने के लिए आर्मी को लगाना पड़ता है। आपको क्या लगता है इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन हो सकता है? क्या ऐसे आतंकवाद की घटना के लिए पाकिस्तान को घर में घुसकर मारने और उसे सबक सिखाना चाहिए? हमें कमेंट्स में जरूर बताइए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग स्टोरी जानने के लिए सब्सक्राइब करें Nishkarsh TV को।